Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका Dream KBC GK चैनल में। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मानव रक्त रुधिर रुधिराभिसरण तंत्र से संबंधित जनरल नॉलेज के सामान्य ज्ञान के 50 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हो। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। यहाँ पे पूरे 50 क्वेश्चन को कवर किया, 50 से भी ज्यादा क्वेश्चन को कवर किया गया। मैंने यहाँ पे वही क्वेश्चन लिए जो आपकी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 451, मानव रुधिर ब्लड किस प्रकार का ऊतक है? अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकते हो। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है। इस क्वेश्चन का तरल संयोजी ऊतक, मानव रुधिर रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है जिसे इंग्लिश में लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू। तो लहू या रुधिर या खून एक शारीरिक तरल द्रव है जो लहू वाहिनियों के अंदर विभिन्न अंगों में लगातार बहता रहता है और रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होने वाला यह गाढ़ा कुछ चिपचिपा लाल रंग का द्रव्य एक जीवित ऊतक है रुधिर। और रुधिर प्लाज्मा और रक्त कणों से मिलकर बनता है। क्वेश्चन नंबर 452, मानव शरीर में रुधिर की मात्रा कुल वजन के कितने प्रतिशत होती है? तो इस क्वेश्चन में 7% होती है मानव शरीर के उसके वजन की हिसाब से रुधिर की मात्रा। तो अप्रोक्स छः से, से छः से लेकर सात लीटर तक रुधिर होता है मानव वयस्क व्यक्ति में, और बच्चों में 75 एम एल रुधिर होता है उसके वजन के हिसाब से 7%। क्वेश्चन नंबर 453, लाल रक्त कोशिकाओं रेड ब्लड सेल्स आरबीसी को किस रूप में भी जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन को एरिथ्रोसाइट्स के रूप में भी जाना जाता है लाल रक्त कोशिकाओं को। लाल रक्त कोशिका रक्त की सबसे प्रमुख कोशिका है और संख्या में सबसे बड़ी है। यह पूरे रुधिर का 40% भाग होता है लाल रक्त कोशिका। क्वेश्चन नंबर 451, सफेद रक्त कोशिकाओं को किस रूप में जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन को ल्यूकोसाइट्स के रूप में जाना जाता है सफेद रक्त कोशिकाओं को। क्वेश्चन नंबर 455, प्लेटलेट्स को अन्य किस रूप में जाना जाता है? तो इस क्वेश्चन को थ्रोम्बोसाइट्स के रूप में जाना जाता है प्लेटलेट्स को। तो प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स भी कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 456, प्लाज्मा में कौन से घटक पाए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का प्रोटीन, पोषक तत्व और गैस इत्यादि पाए जाते हैं प्लाज्मा में। तो प्लाज्मा या इसे पिला, प्लाविका या रक्त प्लाज्मा, रक्त का पीले रंग का तरल घटक है जिसमें पूर्ण रक्त की रक्त कोशिकाएं सामान्य रूप से निलंबित रहती है। यह कुल रक्त की मात्रा में पचपन, लगभग पचपन प्रतिशत तक होता है प्लाज्मा रक्त में। इसका अधि-, अधिकतर अंश जल होता है, इसमें नाइन्टी से नाइन्टी टू प्रतिशत जल होता है। इसमें प्रोटीन, शर्करा, थक्का जमाने वाले कारक जैसे फरिनोजन, प्रोटीन, इसमें फिरिनोजन और ग्लोरो, ग्लोरोमिन होते हैं और खनिज आयन और हार्मोन और कार्बन डाइऑक्साइड खुले रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 457, श्वेत रक्त कोशिकाओं व्हाइट ब्लड सेल्स डब्ल्यूबीसी को कितने भागों में विभाजित किया जाता है? इस क्वेश्चन दो भागों में, इसमें ग्रेन्युलोसाइट्स और, और इग्रानोसाइट्स, ग्रेन्युलोसाइट्स और इग्रानोसाइट दो भागों में श्वेत रक्त, रक्त कोशिकाओं को विभाजित किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 458, मानव रुधिर का पीएच मान क्या होता है? तो इस क्वेश्चन को 7.4 होता है मानव रुधिर का पीएच मान। क्वेश्चन नंबर 459, मानव रुधिर में, मानव शरीर में रुधिर का शुद्धिकरण क्या कहाँ होता है? तो इस क्वेश्चन का फेफड़ा, यक, यकृत, लीवर, किडनी में होता है। क्वेश्चन नंबर 460, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का डायलिसिस कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 461, मानव शरीर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर क्या होता है? तो इस क्वेश्चन का 180 से 200 एम जी मिलीग्राम होता है मानव रुधिर में कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर। तो यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल मोम जैसा चिकना पदार्थ है जो ब्लड प्लाज्मा द्वारा शरीर के विभिन्न हिस्सों में पहुंचता है। और कोलेस्ट्रॉल दो तरह का होता है, एक LDL low density lipoprotein, low density lipoprotein और HDL high density lipoprotein, high density lipoprotein. LDL और एच, एचडीएल दो प्रकार के होते हैं कोलेस्ट्रॉल। और एलडीएच को लोग अक्सर बुरा कोलेस्ट्रॉल कहते हैं। जो एलडीएच होता है, एलडीएल होता है हमारे शरीर में जो कोलेस्ट्रॉल वो बहुत बुरा होता है, और एलडीएल जो एलडीएल होता है वो कोलेस्ट्रॉल को लीवर से कोशिकाओं में ले जाता है। क्वेश्चन नंबर 462, मानव में कुल रक्त आयतन में प्लाज्मा का प्रतिशत लगभग कितना होता है? इस क्वेश्चन का 55% होता है। क्वेश्चन नंबर 463, वयस्क पुरुष में, वयस्क पुरुष में आरबीसी रेड ब्लड, ब्लड सेल्स की सामान्य संख्या क्या होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
तो इस क्वेश्चन का 5.05 मिलियन होती है। क्वेश्चन नंबर 464, मनुष्य में रक्तचाप सामान्यतः कितना होता है? इस क्वेश्चन का 120 से 80 होता है मनुष्यों में रक्तचाप सामान्यतः। क्वेश्चन नंबर 465, लाल रक्त कोशिकाओं ला, लाल रक्त कणिकाओं आरबीसी का औसतन जीवन काल लगभग कितने समय का होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये कई एग्जाम में पूछा गया। तो इस क्वेश्चन 100 से 120 दिन होता है लाल रक्त कणिकाओं का औसतन जीवन काल। क्वेश्चन नंबर 466, लाल रुधिर कणिकाएं आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है? इस क्वेश्चन का लाल अस्थि मज्जा, ये क्वेश्चन पहले आ गया है। लाल अस्थि मज्जा जिसे रेड बोन मेरो कहते हैं, उसमें लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर 460, मानव शरीर के विभिन्न अंगों का ऑक्सीजन वाहक कौन है? इस क्वेश्चन का लाल रक्त कोशिकाएं आरबीसी मानव शरीर के विभिन्न अंगों का ऑक्सीजन वाहक है। क्वेश्चन नंबर 468, पुरानी और नष्ट प्राय लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी कहाँ नष्ट हो जाती है? इस क्वेश्चन का पलिहा या स्प्लीन में नष्ट हो जाती है पुरानी और नष्ट प्राय लाल रक्त कणिकाएं। इसे पलिहा को लाल आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 468, रक्त में आरबीसी के बढ़ने से कौन सी स्थिति बन जाती है? तो इसकी पॉलीसाइथेमिया, तो पॉलीसाइथेमिया की स्थिति बन जाती है रेड ब्लड सेल्स लाल रक्त कणिका के बढ़ने से। क्वेश्चन नंबर 470, मानव रुधिर में हीमोग्लोबिन क्या होता है? इस क्वेश्चन का एक प्रकार का प्रोटीन होता है, और जैसे कि कोलेस्ट्रॉल भी एक प्रकार का प्रोटीन ही होता है, तो यहाँ पे हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन है। तो यहाँ पे हीमोग्लोबिन जिसे रुधिर वर्णिका या हीमोग्लोबिन कहते हैं, ये लाल रक्त कोशिका है आरबीसी और कुछ अपष्ट वंशियों अपष्ट वंशियों के ऊतकों में पाया जाने वाला लोहयुक्त, इसमें लोहा होता है, लोहयुक्त ऑक्सीजन का परिवहन करने वाला धातु प्रोटीन है हीमोग्लोबिन। ऑक्सीजन का परिवहन करने वाला धातु प्रोटीन क्या है? तो हीमोग्लोबिन है। और रक्त में मौजूद हीमोग्लोबिन फेफड़ों या गिल्लों से शरीर के शेष भाग अर्थात ऊतक को ऑक्सीजन का परिवहन करता है, और ये जहां वह कोशिकाओं के प्रयोग के लिए ऑक्सीजन को मुक्त कर देता है। क्वेश्चन नंबर 471, कौन सा रक्त समूह सार्वभौमिक स्वीकर्ता है? इस question A B positive. Question number 472, कौन सा रक्त समूह सर्वदाता कहलाता है? इस क्वेश्चन का ओ नेगेटिव, ओ सर्व सर्वदाता कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 473, मानव रक्त समूह ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? तो इस पीछे Landsteiner, very very important question है, लैंडस्टीनर ने की थी मानव रक्त समूह ब्लड ग्रुप की खोज। क्वेश्चन नंबर 474, क्रिसमस फैक्टर किसमें निहित होता है? तो इस क्वेश्चन में रक्त जमाव में निहित होता है Christmas factor.
क्वेश्चन नंबर 475, रक्त में प्रतिस्कंदक, प्रतिस्कंदक जिसे एंटी माइक्रोबायल कहते हैं, एंटी, एंटी माइक्रोबायल पदार्थ कौन सा है? इस क्वेश्चन हिपेरिन है। क्वेश्चन नंबर 470, रक्त, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? इस क्वेश्चन सी है, कैल्शियम की मुख्य भूमिका होती है रक्त जमने में। क्वेश्चन नंबर 477, रक्त स्राव को रोकने के लिए आमतौर पर किस एल्यूमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है? इस क्वेश्चन पोटास अम्ल जिसे फिटकरी कहते हैं, तो रक्त स्राव को रुधिर को रो-, रोकने के लिए आमतौर पर एल्यूमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है, फिटकरी का, जैसे जो सेविंग करते हैं बा-, बार बार तो वहाँ पे वो फिटकरी लगाते हैं अगर आपको कोई ब्लेड, ब्लेड लग जाती है तो। क्वेश्चन नंबर 478, रुधिर वाहिनियों के में रक्त अतंचित क्लोट किसकी उपस्थिति में नहीं होता है? तो इसके फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन की उपस्थिति में नहीं होता है रुधिर वाहिनियों में रक्त आतंचित। क्वेश्चन नंबर 479, किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? इस क्वेश्चन का हीमोग्लोबिन, तो हीमोग्लोबिन की मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त नहीं जमता, हमारे शरीर में कहीं भी रक्त नहीं जमता है हीमोग्लोबिन के कारण। इसके लिए हीमो-, हीमोग्लोबिन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और जैसे कि मैं आपको मतलब अभी दोस्तों, अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो दोस्तों, आपको नम्र विनती रहेगी आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों दोस्तों, अ, इससे पहले ये मानव शरीर का ये आखिरी पार्ट है, 500 क्वेश्चन का सीरीज था और इससे आगे भी हम 1000 क्वेश्चन तक, अ, सीरीज कंटिन्यू रखेंगे। तो ये आखिरी पार्ट है, ये 10वां पार्ट है। तो इसमें पूरे 50 क्वेश्चन है। इससे पहले भी मैंने, अ, 9 पार्ट मानव शरीर के बारे में, ह्यूमन बॉडी के बारे में अपलोड किए हैं। वो वीडियोस आपने नहीं देखे तो वो सारे पार्ट में 50-50 क्वेश्चन के वीडियो है, कुछ वीडियो 50 क्वेश्चन भी ज़्यादा भी वीडियो एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी हमने डाले हैं, तो वीडियोस आप देख सकते हो। सारे वीडियोस की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है। दोस्तों मानव शरीर के बारे में इतने क्वेश्चन आपको, अ, रेयर किसी भी चैनल पे देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये 1000 क्वेश्चन का सीरीज रहेगा, तो कंटिन्यूसली हम जैसे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड, वीडियो प्रोवाइड करते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर 480, रक्त के स्कंदन ब्लड क्लॉटिंग में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन का विटामिन के, तो ये क्वेश्चन पहले आ गया है। क्वेश्चन नंबर 481, रुधिर स्कंदन रक्त का जमाव किस प्रोटीन के द्वारा होता है? तो इस क्वेश्चन का फाइब्रिनोजन, तो फाइब्रिनोजन प्रोटीन के से होता है रुधिर स्कंदन या रक्त का जमाव। क्वेश्चन नंबर 482, रक्त का थक्का बनाने के लिए कौन सा एंजाइम आवश्यक है?
तो इस क्वेश्चन थ्रोम्बिन एंजाइम आवश्यक आवश्यक है रक्त का थक्का बनाने के लिए। क्वेश्चन नंबर 43, मानव रुधिर के प्लाज्मा में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? तो इस क्वेश्चन के अंदर लिम्फोसाइट, तो मानव रुधिर में प्लाज्मा में से कि लिम्फोसाइट द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है। ये व्हाइट ब्लड सेल्स में के द्वारा होता है लिम्फोसाइट का निर्माण। क्वेश्चन नंबर 484, एड्स के विषाणु किसे नष्ट कर देते हैं? तो इस क्वेश्चन लिम्फोसाइट को नष्ट कर देते हैं एड्स के विषाणु, मतलब इसमें रोग प्रतिकारक शक्ति खत्म हो जाती है एचआईवी में। क्वेश्चन नंबर 485, रोग प्रतिकारकों एंटीडॉट को उत्पन्न करने वाला सेल कौन सा है? तो इस क्वेश्चन लिम्फोसाइट है। क्वेश्चन नंबर 46, रक्त में श्वेत कणों का मुख्य प्रयोजन क्या है? तो इस क्वेश्चन का संक्रमण से संघर्ष करना, जैसे कि संक्रमण से संघर्ष जो रक्त में श्वेत कणों का मुख्य प्रयोजन होता है। क्वेश्चन नंबर 47, मानव शरीर का ब्लड बैंक किसे कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का पलीहा तिली या स्प्लीन भी कहते हैं, इसके मानव शरीर का ब्लड ब्लड बैंक कहा जाता है। तो यहाँ पे पलीहा या तिली स्प्लीन एक अंग है जो सभी रीढ़धारी प्राणियों में पाया जाता है। ये सभी रीढ़धारी प्राणियों में होता है पलिहा। तो मानव में तिल्ली पेट के पेट में स्थित रहता है, पलिहा पेट में होता है हमारे। यह पुरानी लाल रक्त कोशिकाओं को नष्ट करने का कार्य करता है तथा रक्त का संचित भंडार भी है। यह रोग निरोधक तंत्र का एक भाग है पलिहा तिल्ली। क्वेश्चन नंबर 48, किसको आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? मैंने इसका आंसर आपको पहले ही बता दिया है। इस क्वेश्चन का पलिहा तिल्ली को रेड ब्लड ब्लड सेल्स लाल रक्त कणिका का कब्रिस्तान कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 49, हीमोग्लोबिन में कौन सा तत्व मौजूद होता है? इस क्वेश्चन का लोहा, तो हीमोग्लोबिन में सर्वाधिक मात्रा में लोहा होता है। क्वेश्चन नंबर 490, किसके कारण मानव रक्त ह्यूमन ब्लड का रंग लाल होता है? इस क्वेश्चन का हीमोग्लोबिन के कारण हमारा खून का रंग लाल होता है। क्वेश्चन नंबर 491, रक्त धारा में ऑक्सीजन ले जाने वाला प्रोटीन कौन सा है? इस क्वेश्चन का हीमोग्लोबिन है, मैंने पहले ही बताया इसका आंसर आपको। क्वेश्चन नंबर 492, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? इस क्वेश्चन का लाल रुधिर कणिकाओं में का महत्वपूर्ण घटक है हीमोग्लोबिन। लाल रुधिर रुधिर कणिकाओं में सबसे ज्यादा हीमोग्लोबिन का मुख्य महत्वपूर्ण घटक है। क्वेश्चन नंबर 493, वर्णक प्रोटीन क्रोमोप्रोटीन कौन सा है? इस क्वेश्चन है हीमोग्लोबिन है, वर्णक प्रोटीन है। क्वेश्चन नंबर 494, अरक्त अरक्तता किसकी कमी के कारण होती है? इस क्वेश्चन का फोलिक एसिड की कमी के कारण अरक्तता होती है। क्वेश्चन नंबर 495, कणिकाओं के बिना रक्त के तरल अंश को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? इस क्वेश्चन का प्लाज्मा कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर 496, कौन सी ग्रंथि रक्त दाब का नियंत्रण करती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन दूसरी बार आया, रिपीट हुआ है। तो इस क्वेश्चन अधिवृक्क, तो एड्रिनल ग्रंथि रक्त दाब का नियंत्रण करती है। क्वेश्चन नंबर 497, किस कशेरुकी में ऑक्सीजन, ऑक्सीजनित और विऑक्सीजनित रुधिर मिल जाते हैं? ऑक्सीजन के बिना, और ये पक्षी में, यहाँ पे उभयजीवी प्राणियों में होता है, ऑक्सीजन बिना ऑक्सीजन के और ऑक्सीजन वाले रुधिर मिल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 497, मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति को कहते हैं, क्या कहते हैं? इस, इस्कीमिया कहते हैं, इस्कीमिया मानव शरीर में रक्त की अपर्याप्त आपूर्ति को। क्वेश्चन नंबर 498, यदि व्यक्ति को गलत प्रकार का रक्त दे दिया जाए तो क्या परिणाम होता है? तो इस क्वेश्चन का सभी धमनियां संकुचित हो जाती है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 498, प्राकृतिक क्लोराइड, प्राकृतिक क्लोराइड कौन सा है? तो इसके रक्त, ब्लड एक प्राकृतिक नेचुरल क्लोराइड है। क्वेश्चन नंबर 500, वह वैज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो पांच सौवां क्वेश्चन है ये। तो इस क्वेश्चन का विलियम हार्वे, तो विलियम हार्वे वह वैज्ञानिक है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या दी थी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर 501, रक्त प्रवाह में हवा के बुलबुले का होना जीवन के लिए क्यों खतरनाक होता है? जो परपोटे होते हैं तो क्यों खतरनाक होता है? इस क्वेश्चन में रक्त के प्रवाह में बाधा उत्पन्न हो जाती है, तो रक्त के प्रवाह में बाधा उत्पन्न हो सकती है, उसमें झाग आता है तो रक्त में। क्वेश्चन नंबर 502, वह रुधिर वाहिका कौन सी है जो जिगर को ऑक्सीजन, ऑक्सीजनित रुधिर ले जाती है? तो इसके यकृत धमनी, लीवर धमनी। क्वेश्चन नंबर 503, किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? तो इस क्वेश्चन लोहित कोशिकाएं द्वारा। क्वेश्चन नंबर 504, कौन ऑक्सीजन रहित रक्त मानव शरीर के विभिन्न भागों से हृदय में लाता है? तो इस क्वेश्चन शिरा और धमनी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन होता है रुधिर में, धमनी के और शिरा में ऑक्सीजन रहित होता है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा होता है। क्वेश्चन नंबर 505, गुर्दों को रक्त पूर्ति करने वाली रुधिर वाहिका है, तो कौन सी है? इसकी वक्क धमनी गुर्दों को रक्त पूर्ति करने वाली रुधिर वाहिका है। क्वेश्चन नंबर 50, यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है, अगर, अगर पिता का ब्लड ग्रुप ए है और माता का ब्लड ग्रुप ओ है हो जाए, तो बताइए कि उसके पुत्र का कौन सा रक्त वर्ग होगा, ब्लड ग्रुप कौन सा होगा पुत्र का? तो इस क्वेश्चन का ओ होता है।
Question number five zero seven, A B रक्त वर्ग वाले व्यक्तियों को सर्वाधिक आदाता कहा जाता है, क्यों कहा जाता है? इसके उसके रक्त में प्रतिपिंड का अभाव होता है। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है, आप हमारे चैनल पे नए हो दोस्तों, आपको नम्र विनती रहेगी आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों दोस्तों इस दोस्तों हमारे Dream KBC GK चैनल का फेसबुक पेज भी है, आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हो, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी हम नॉलेज शेयर करते हैं। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी है, वहाँ पे आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलेगा, तो वहाँ पे भी हमें आप फॉलो कर सकते हो। अगर हमारे वीडियो आपको अच्छे लगते हैं, हेल्पफुल लगते हैं तो, तो हो सके तो इसे आगे शेयर कीजिए ताकि हमें भी थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।